साथियों, भारत के गाउं के लिए, गाउं में रहने वालों के लिए, जितना काम पिछले छे वर्षों में किया गया है, उतना आजहादी के छे दसकों में भी नहीं हुआ. छे दसक तक गाउं के करोड़ों लोग बैंक खातों से बन्चित थे, ये खाते अब जाकर के खुले हैं, छे दसक तक गाउं के करोड़ों लोगों के घर में बिजली का कनेक्शन नहीं था, आज हर घर तक बिजली पहुँच चुकी है. छे दसक तक गाउं के करोड़ों परिवार साउचालई से बन्चित थे, आज घर घर में साउचालई भी बन गए हैं. साथियों, दसकों तक गाउं का गरीब गैस कनेक्शन के लिए सोज भी नहीं सकता था, आज गरीब के घर भी गैस कनेक्शन पहुँच गया है. दसकों तक गाउं के करोड़ों परिवारों के पास अपना घर नहीं था. आज गाउं के करीब परिवारों को पक्के घर मिल चुके हैं और आने वाले बहुत ही कम समय में जो बचे हुए हैं उनको भी पक्के घर मिले, इसके लिए मैं जी जान से लगा हुआ हूँ. दसकों तक गाउं के घरों में पानी, घर में पानी, पाइप से पानी, कोई सोच नहीं सकता था. अब हर घर में पानी पहुचाना है, आज देश के ऐसे पंदरा करोण घरों तक पाइप से पीने का पानी पहुचाने के लिए जल जीवन मिशन चलाया जा रहा है। देश के हर गाउं तक अप्टिकल फाइबर पहुचेने का भी एक बहुत बड़ा भ्यान भी तेजी से हो रहा है। पहले लोग कहते हैं बिजली आती हैं जाती हैं, अब लोग सिकायत करते हैं, मुबाइल फॉन में कनेक्शन आता हैं जाता है। इन समस्यों का समाधान वो अप्टिकल फाइबर में हैं। साथियों, जहां अभाव होता है, वहाँ ऐसी ऐसी ताकतों का प्रभाव, ऐसी ऐसी ताकतों का दबाव परिशान करके रख देता है। आज गाव और गरीब को अभाव में रखना कुछ लोगों की राजनीती का आधार रहा, ये इतिहास बताता है, बुद्काल बताता है। हमने गरीब को अभावों से मुक्ति का भिहान चलाया है। भावयों बहनों, ऐसे लोगों को लगता है कि अगर गाव, गरीब, किसान, आदिवासी ये ससकत हो गए, तो उनको कौन पूछेगा। उनकी दुकान नहीं चलेगी। कौन उनके हाथ पर पकड़ेगा, कौन उनके सामने आ करके जुकेगा। और इसलिए इन लोगों का तो यही रहा कि गाउं की समझाय बनी की बनी रहे, लोगों की समझाय बनी की बनी रहे, ताकि उनका काम चलता रहे, और इसलिए कामों को अटकाना, लटकाना, बढ़काना यह हुए उनके आतत हो गई थी. आजकल इन लोगों को खेती से जुड़े जो अइतिहासिक सिधार किये गए हैं, उनसे भी दिक्कत हो रही है, वो लोग बॉखला है हुए है, ये बॉखला हट किसानों के लिए नहीं है, खुद की दुनिया जो अब देश समझने लगा है ना उसकी परेशानी है, पीडी, दरक्वीडी, विछोलियों, गुस्खोरों, दलालों, इनका तंत्र खड़ा करके जो इनोंने एक अपना बढा ही, एनने एक प्रकार से मायाजाल बना के रखे थी, देश के लोगों ने उनकी मायाजाल को, इनके इन सवे मनसुमों को दहाना देश की जनता ने परोड़ो भारतियों की भुजाएं, जहां एक तरफ भारत के नवदिवार में जूटी हैं, वहीं ऐसे लोगों की सच्चाए भी उजागर कर रही हैं, देश के ओल नूटने में लगे रहे लोगों को, देश अब पहचानने लगा है, इसलिए ही ये लोग आजकल हर बात का आग बंद करके बद विरोद करो, गाली गलोज करो, गंदी भाशा का परोग करो, ये करें, इन्हें न गरीब की चिंदा है, न गाओं की चिंदा है, न देश की चिंदा है, उनको हर अच्छे काम के प्रते परिशानी हो रही है, ये लोग देश की विकास को रोकना चाहते ह ये लोग नहीं चाहते हैं कि हमारे गाउं, गरीब, हमारे किसान, हमारे स्रमीक भाई बेहन भी आत्मंदिर फर बने, आज क्रिशिक शेत्र में जो सुधार हुए हैं, उस से जिने किसानों को लगता था, लेकिन आज हमने डे, गुणा, MSP हमने करके दिखाया, वो नहीं कर पाये थे, छोटे किसानों, पशुपालों को, मचवारों को, किसान क्रेडिट कार मिलने से, जिनकी काली कमाय का रास्ता बन हो गया है, उनको आज समस्या हो रही है, यूरिया की नीम कोटिंग से, जिनके गैर कानोनी तौरतरी के बंध हो गये, दिक्कत उन्हें हो रही है, किसानों के बैंक खाते में सीधा पैसा पहुचने से, जिनको परिशानी हो रही है, वो आज बेचेन है, किसान और खेद मद्दूर को मिल रही बीमा पेंशन ऐसी सुविदाओं जिनको परिशानी है उनलों को हो रही है वो आज कृष्टी सुधारों का विरोध करने में लगे हुए है लेकिन किसान उनके साथ जाने को तयार नहीं किसान उनको पहचान गया है